अब मार्केट में देखा जाए तो 12 रुपए में बहुत सारे ऑप्शन्स है सौ से उपर आपको ऑप्शन मिल जाएंगे अब यहाँ पर कौन सी लें क्या वो BDXP की वाच है, क्या वो Noise की वाच है, क्या वो Board की वाच है क्या वो आपको पायर बुल्ट की वाच है, क्या एम ब्रेंड की वाच है वो यहाँ पर मैं आज डिस्कस करने वाला हूँ आप सभी से अंडर तुथां रुपीज के प्रैस ब्रैकेट में बेस्ट वाचेज आपको आज में बताने वाला हूँ और अंडर फिप्टीन हंडिट, अंडर बंताओ रुपीज वाली मैंने वीडियो अल्री डाल दूई है अच्छा कासा रिस्पॉंस आया तो मैंने सूच है अंडर तुथां रुपीज के प्रैस बेकेट में भी डालना चाहिए कि हमारे चैनल पे बेस्ट वीडियो मिलती है आपको और वेली फर मानी प्रोडट्स की वीडियो हम बनाते रहते हैं लूट डील की वीडियो मिलती रहती है आपको सबसे पहली वाच आते हैं यहाँ पे फायर बूल्ट की एमपरर यह एक अट्रेक्टिव प्रैस बेकेट में मिल रहे है फर्स्ट अफॉल और फीचर रिच यह वाच चाह सकते हो आप सारे के सारे फीचर जो आप सोच सकते हो इसमें देखने को मिल जाते हैं और अभी फंद्रा सो निन्यानबर पर के एक लूट डील पर मिल रही है तो आपको फार बोल्ड की दूसरी वाच को चेक आउट करना पड़ेगा वो आपको आगे बताऊंगा वैसे इस वाच को मैं रखता हूँ फर्स नमर पे और लिंक मैं आपको इसकी डिसक्रिप्शन बॉक्स में देदूँगा जाके आपको वहीं से बाइ करना है और गैस और और अभी आपको bonus watch के बारे में नहीं पता चला इस वीडियो में bonus watch के बारे में बताऊंगा वो आपको maybe next watch में discuss करूंगा या उससे next watch में पता चलेगा तो guys छोड़के मत जाएगे इस वीडियो को, पूरा end तक देखीगा तो काफी अच्छी watch है, इसके लिए आप जा सकते हैं और इसमें आपको rotating crown option देखने को मिल जाता है देखो, simple सी बात है, अभी आपको 16,00 रुपए में आपको market में single एक watch ने भी लेगी आपको देखने को मिल रही है ये watch तो चलती है, चलते हैं यहाँ पे firebolt की second watch की तरफ जो second watch है, firebolt की थोड़ी सी rugged watch है यह firebolt की expedition इसका मैंने review unboxing कर रहे है, expedition और quest दोनों same ही है कुछ भी difference नहीं है, जादा कुछ difference नहीं है basically तो वो मैंने dedicated video बना रखी, जाके check कर सकते हूँ यहाँ पे अगर हम बात करें, यह watch GPS built-in के साथ आती है under 2000 रुपीज के price bracket में ऐसा आपको option किसी watch में नहीं मिलेगा under 2000 रुपीज में, market में आप search कर लो तो यह watch आपके last room medium इसक्री ठीक है, again यह thin nisht पे नहीं चल पाएगी, यह भी ध्यान रुखिएगा अभी आ रही है guys, चिंदा मत करो, आपके लिए thin nisht वालों के लिए भी watch आ रही है तो इस watch को भी हम रख देते हैं आप चूस कर सकते हैं, आप तो रगेड वाच ची है और यहाँ पे watch में song भी सुन सकते हो accuracy decent मिलती है, इसका मैंने review unboxing कर रख है link मैं आपको description box में देदूँगा इस watch की अब guys, जो next watch आते हैं, वो आ यहाँ पे firebolt की again 1.96 inches के display के साथ आती है firebolt की commando, यह भी under 2000 रुपीज के price bracket में देटने को मल रही है तो guys, अगर आपको rugged watch ही है, वो भी square dial में, तो यहाँ पे यह watch काफी अच्छी हो सकती है इस watch को direct competition देती है firebolt की cobra but cobra का जो dial size है वो चोटा है, मनलग उसका display size चोटा है यहाँ पे इस watch में AMOLED display मिलती है, अगेन आपको under 2000 रुपीज के price bracket में और साथ में यहाँ पे एक flaw है, वो है rotating crown का option नहीं मिलता है यहाँ पे push button मिलती है, यहाँ पे single chip connectivity भी देखने को मिल जाती है इसकी भी link आपको description box में मिल जाएगी अगेन, अभी मैंने जितनी watch के बताएं आपको सारी के सारी last to medium is के लिए ठीक है और skinny wrist के लिए या thin wrist के लिए कोई सी watch नहीं बनी हुए है इन सारी में से खास करतो, अभी आने हाली है skinny और thin wrist के लिए वेट करो थोड़ा सा, और bonus watch के लिए रुख जाओ भी, मैं बताने वाला हूँ आपको इसकी link भी आपको description box में देखने को मिल जाएगी काफी अची watch हो जाती है, अगर rugged watch आते हो, big display के साथ आप तो अब आते हैं यहाँ पे thin और skin wrist वालों की बारी तो यहाँ पे आती है fire world की supernova आप चेक कर सकते हो, चाहें gladiator pro चेक कर सकते हो दोनों ही आपको under 1800 रुपे की price bracket में देखने को मिल जाती है मतलब 1750 में flip card पे अविलेबल है और again amazon पे 1800 रुपे में अविलेबल है, दोनों ही same है, कुछ भी difference नहीं है मतलब इसमें double chip connectivity मिलती है, यह इसमें flaw है, कहीं न कहीं rotating ground का option मिल जाता है, series and ultra की copy लगती है पूरी की पूरी, आप यह समझ सकते हो तो guys, AMOLED डिस्प्ले अगर आपको चाहिए, तो definitely आप चूस कर सकते हो, वैसे amazon पे दिखा रहा है, 128 MB मेमोरी बलती है आपको gladiator pro में, बट बहुसा लोगों ने buy किया, उनको intel memory मिली नहीं है, तो I don't know, यहाँ पे क्यों firebolt ने ऐसा किया कि मतलब gladiator pro में internal memory नहीं दिया, same supernova का ही दे दिया, same वहें पे launch, relaunch कर दिया, कह सकते हो आप, so guys, शाहिए तो आप ले सकते हो, अगर आपको series hit ultra की copy चाहिए, चलिए next watch की दरफ चलते हैं, so यहाँ पे आती है firebolt की hulk, यह guys, last to medium to thin to skinny, सारे रिष्ट के लिए काफी perfect है, same UI आपको, अभी जो मैंने scoopernova आपको दिखाईती, यह कह सकते हो gladiator pro, same UI इसमें भी देखने को मिल जाता है, एकदम डिट्टो, double blue chip connectivity मिलती है, और अगर आपको चाहिए तो आप इसके लिए जा सकते हैं, अगर आपकी skinny wrist है, basically, वरना तो मैंने firebolt की top की watch आपको starting में बता दी, जो आपको अभी एक loot ideal पे मिल रही है, जो आपको firebolt की emperor मिल जाती है, 1599 में एक killer loot ideal मिल जाती है, तो इन सारी watches में से मेरे को वो काफी अच्छी लगी, बढ़ अगर आपके thin wrist है, scary wrist है, तो आप इस watch के लिए आप जा सकते हैं, firebolt की supernova या firebolt की king या hulk, ये सब सेम ही UI के साथ आती है, look भी आपको almost similar ही बिलता है, king या hulk में, या supernova या gladiator pro में, link आपको description box में मिल जाएगी, तो चलिए, क्या हम bonus watch पे चले हैं, चलिए आगे चलते हैं, so यहाँ पे जो आती है, board की storm plus, इसका मैंने review unboxing कर रखा है, under 2,000 रुपीज के price bracket में मिल रही है, approximately 1800 निन आप बे कुछ में मिल रही है आपको, 1.780 इचिस की display मिलती है, last to medium to thin to skinny, सारे इसके लिए काफी perfect watch रह जाती है, board की one of the thinnest watch, या compact कह सकते है watch, और काफी अच्छी लग जो यहाँ पे missing है, कहीं न गहीं, बट अगर अभी भी अगर आपको एक sleek watch ही हो, तो इस watch के लिए आप जा सकते है, board की storm plus के लिए, तो guys, board की यहाँ पे एक और watch आती है, यह बड़ी display के साथ आती है, यह बड़ी display के साथ आती है, यह बट की chronos ultima, ultima chronos आप कह सकते हो, तो guys यह watch भी अच्छी है, बट यह large to medium wrist के लिए ठीक है, thin wrist पे अच्छी नहीं लगेगी, इसका मैंने review unboxing कर रखा है, board की line-up में यह भी काफी अच्छी watch बन जाती है, और अभी on offer देखने को मिल रही है, वैसे हमारा telegram channel join करना मत बूला, वहाँ पे बहुत अच्छी अच्छी deal लाते रहते हैं, और हमारा Instagram handle भी इसको follow कर लो, वहाँ पे भी हम आपके लिए updates लाते रहते हैं, तो इस तरीके की वीडियो आपको मिलती रहती है, और guys देखो, simple सी बात है, इसमें आपको chain वाला strap में जाता है, और चाहे normal वाले का I guess price जाता होगा, वैसे normal वाले का under 2,3 rupees के new मिलता है, तो इसमें flaw में पताया तो आप सभी को, crown की इसमें working type का नहीं है, यह push button की तरह काम करता है, और दूसरा, यहाँ पे polycardman build है, यह दो इसमें flaw है कहीं न कहीं, वनना तो वाच काफी अच्छी बन जाती है, और अगर आपको board की बड़ी display वाच ची है, AMOLED display के साथ तो definitely इस watch को आप check out कर सकते हैं, link वैसे इसके description box में मिल जाएगी, तो चलते हैं अपनी board की next, third watch की दरफ, so guys, यहाँ पे आती है, board की wave elevate करके watch है, और इसमें AMOLED display नहीं मिलती, first of all में आपको दूर TFT LCD पैनल है, इसका UI आप कह सकते हो rage, beat xp की rage का पूरा ditto copied है, और rage यहाँ म आपके, और वैसे always on display का option में मिल जाता है, rotating crown भी option देखने मिलता है, इसमें आपको यहाँ इसके आपको इसके लिए जा सकते हैं, but again, अगर आपको Genesis Pro करके है, आपकी एक और यह board की watch है, उसमें AMOLED display मिलती है, but उसका प्राइस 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 जादा है, मतलब 2526 रुप तो guys, अगर आप चाहते हैं, तो उसके लिए आ सकते हैं, इन 1000 रुपए का अंतर है, वो भी आप देख लेना, वैसे इसकी link आपको description box मिल जाएगी, चली आगे चलते हैं, so guys, अब आते हैं यहाँ पे, noise की watch, noise की fuse plus, unboxing review पढ़ा हुआ है, चैनल पे, watch काफी अची है, 1.43 display के साथ, AMOLED display के साथ ही watch आती है, एक watch और रखने वाला था, मैं noise की ही, evolve 3, बट उसका प्राइस है 100 रुपए जादा है, इसलिए मना इसको अटाए दिया है, इस वीडियो में से, उसका 29 रुपए प्राइस था, बट अगें, ये watch जो है आपको, 1.949 मतलब, अगें, 1.999 त और यहाँ पर lock option देखने में जाता है, पर password lock option नहीं, screen lock option इसमें, और यहाँ पर ring vibration meet का option देखने में जाता है, watch अच्छी है, lightweight है, ये watch और मेरे को काफी पसंद आती है, display quality भी इसकी काफी top की मलती है, तो इसकी link आपको description box में देदूँगा, बट इस से better watch मैं अगली बताने watch है, first of all, मैं आपको बता दूँ, इसकी display बड़ी मलती है, 1.46 inches की display मलती है, इससे पहले जो मैंने watch बताई, fuse plus, वो आपके last two medium इसके ठीक है, ये watch भी आपके last two medium इसके ठीक है, बट ये finish पर भी चल सकती है, yes, एकदम thin नहीं होने चीछी, ध्याना करना 5.8 inches के wrist होने चीछी, इसकी best watch है, under 23 rupees के price bracket में, AMOLED display के साथ ही watch आती है, ring vibration meter को option इसकी मलता है, UI आपका same fuse plus और इसमें दोनों में डिक्टो almost identical ही देखने को मिलता है, कुछ भी difference नहीं है, तो ये आपके ध्यान रखेगा, और इसमे voice assistant नहीं मिलता है, ध्यान रखेगा, नहीं fuse plus में मिलता है, तो य इसा लगता है कि 6-7 रुपे की watch आपने पहन रखी है, ये लगती नहीं 20 रुपे की watch, तो इसकी लिंक आपको description box मिल जाएगी, और चलिए, हम अब चलते हैं कुछ other brand की watch की तरफ, जो की है fast track, fast track के line-up पे चलते हैं, so guys, यहाँ पे fast track की FR1 pro आ जाती है, review unboxing पड़ा है हमारे चैनल पे, watch अच्छी है, 1.3 इंचिस के display लेके आती है, accuracy भी अच्छी मिलती है, fast track की watch तो आपको पते है, ये आपको अपको अपको पते है, बेटर होती है, ये आपको अपको अच्छी मिल रुपीस की price bracket में देखने को मिल रही है, ये watch आपके last or medium तो थिंते हैं, इस पे नहीं क्यों, मतलब बहुत जादा, भेदभाव करता है, budget bracket में कभी भी ये metal का build नहीं देता, polycarbonate build मिलता है, चाहें ये देख लो, चाहें इसके बाद आने वाली watch है, वो देख लो, watch काफी अच्छी रहती है, इसमें अगर होता तो better था, और इसमें games calculator का option कहीं भी नहीं मिल कर और आपको value for money मिल रही है, ये fast track की रिवोल्ट है, far one pro, और चलते हैं अपनी next watch ही तरफ, और एक optimus भी अबट, optimus का जो price जादा था, under two thousand rupees के price bracket नहीं था, वो 2200 तक था, तो उसको मैंने नहीं रख रहा है, इसकी link आपको description box में मिल जाएगी वैसे, so guys, यहाँ पे fast track की कम अगे, under two thousand rupees में मिल जाएगी, अगे, under two thousand rupees में नहीं, but 24 रुप extra देना पड़ेगा, 20 to four rupees में मिल रही है, yes, अभी मिल रही है, 2024 में, अगर आपने नहीं buy कर पायो, तो अभी आप buy कर सकते हो, link मैं इसकी description box में दूँँगा, काफी loud speaker मिलता है, उसमें games भी देख में जाते है voice session में जाता है, flow यह की polycarbonate build है, दूसरा flow यह की rotating crown के साथ नहीं आती, but display quality टॉप की मलती है, accuracy काफी अच्छी मलती है, इस watch की, तो एक ही color shade available है on Amazon, इसका 20 to four rupees में मिल रहा है, तो इसको under two thousand rupees में ही मैं count करूँगा, link इसके description box में मिल जाएगी, तो चलिए, बहुत मैंने wait करा आप सभी को, यहाँ पर हम bonus watch की तरफ चलते हैं, यह है cult sport की beats, इसको मैंने under 1500 rupees के price bracket में बोनस में बताया था, but under 1500 नहीं, यह under two thousand rupees में आती है, क्योंकि यह आपको 1799 रुपे मिल रही है भी offer पे, और flip card पे buy करते हो 1750 तक में मिल जाएगी, इसमें आपको storage मिल जाता है, वैसे watch अच्छी है, aluminium casing मिलती है, last to medium to thin risk के लिए काफी अच्छी, rotating crown का option पे दिखने मिल जाता है, वसी के साथ साथ यहाँ पे games, calculator, voice assistance, सब कुछ देखने को मिलता है, water logout का option पे दिखने को मिल जाता है, तो इसकी link आपको description box में मिल जाएगी, so यहाँ पर अपनी sixth watch के तरफ चलते अच्छी है, ब्लैक बटर है definitely, बट यहाँ पे आपको चीज़े काफी अच्छी मिलती है, वैसे normal इसका price one triple नहीं रहता है, अभी on offer देखने को मिल रही है, again 1599 रुपे के price packet में, और guys और, इसका direct competition बता है किस watch से, इसी का ही एक watch है, जो आपकी आती है, beat xp की ही evoke करके, तो beat xp की evoke और इसमें difference किया है, देखो evoke का जो price है, इससे जादा हो चुका है, so पहले evoke, यह वाली जो evoke है, यह same price में थी 1599 में, बट अभी जो price हो बढ़ चुका है, मतलब 1899 के करीम मिल रही है आपको, तो evoke और vega में कुछ भी difference नहीं, evoke में extra button मिल जाता है, बट vega में आ रहेगी vega, और vega neo भी है एक watch, तो vega neo के लिए भी आप एक बार check out कर सकते है, vega neo आपको मिल रही है on amazon, अगें 1500 रुपए के price bracket मिल रही हो तो वो भी काफी killer deal मिल जाती है, बट अगें इसमें मैंने sale include नहीं किया, क्योंकि under 2000 रुपीज के price bracket में हम बात कर रहे है, तो neo से त बहुत बड़ा, जब call-all आती है, only vibrate करता, इस watch रिंग नहीं करते है, और एक बटन मिल रहाती है, और एक बटन मिल आती है, और रोटाटिं और से कुछ पोर्स मोर्त आने के लिए रहे है, तो guys, games calculator, calendar का उप्शन देखने हो लिए इस watch में, blood pressure monitor, ब्लेट पैसिंगर को ऊप इसका मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा इसका मेटल वाला श्ट्रैप है मतलब मेटल की चेंज है वो अंडे टू था नुपीस के प्रैस बेकर में देशने को मिल रही है Amoled always on display लेके आती है वोच और 1.43 इसकी display में जाती है इसमें आपको इसमें ब्लैक बॉटर नहीं दिखे है क्योंकि इसमें sporty look दिया गया है तो गैज ये बेटर है कि वेगा बेटर है तो गैज इससे बेटर आपकी वेगा रहेगी वेगा में proper ring करता है जब कॉल वल आती है proper ring करता है जब अलाम लागाते हो और उसमें आपका singly better मिलता है जो कि professional लगता है अगेन आपको double button चीए तो अगेन evoke के लिए आप जा सकते हो कोई दिक्कत नहीं है तो evoke ये वेगा जाधा better रहेगी rather than going for vega x क्योंकि vega x में जाधा functionals नहीं मिलते है अगर मैं directly compare करूं क्योंकि इसमें only vibrate करता है जब call wall आती है तो अब beat xp के line-up में सबसे last watch यहां पर मैं लेकर आता हूँ beat xp की unbound इसका मैंने review unboxing कर रहा है fit shot crystal की two exact copy है fit shot crystal का जो price जाधा है नहीं तो मैं जरू include करता under two thousand rupees के price bracket में बहुत time से 2000 पर में चल रही थी बट अभी fit shot का price जो है मेरे क्याल से 2400 से 2799 पे के करीब चल रहा है इससे पहले beat xp की जितनी वाच्चे बताइए वो सारी के सारी वाच्चे आपके लाच्ची वाच्च बन जाती है यह आपको वैसे तो normal जो strap है वह आपको वही 1500 में मिल रहा है बट अगर आप इसका pink वाले लेते हो बट अगर आप इसका gold वाले लेते हो बट अगर आप इसका chain वाले strap लेते हो तो 1799 पे के price bracket मिल रहा है तो 1799 में में भी एक killer deal बन जाती है और इसकी लिंक आपको description box में मिल जाएगी beat xp के one of the best watch में कहूंगा अब हम चलते हैं conclusion की तरफ so guys conclusion में क्या ही करूं यहाँ पर मैं खुदी confusion क्योंकि under two thousand rupees में इतनी सारी मैं ने watches तो बता दी बट यहाँ पर सबसे best choose करना एक पहाड़ पे चड़ने के बराबरी है और इतनी बड़ी video अलेडी हो चुकि है 20 मिनिट तक चली ना जाए कहीं है video तो चलिए no doubt आप सभी के लि अगेन मैंने इसको सबसे number 9 पर भी रखा था firebolt की emperor और यह अभी loot deal पर मिल रही है 1500 99 रुपय के price bracket में जो की सारी की सारी watches को पचार देती है इसकी symmetrical display जो काफी जादा gorgeous लगती है आपके हांतों पर काफी अच्छी लेगेगी link आपको description box मिल जाएगी इस watch को आप ग्राप कर स रखते हो hulk या king या supernova या आपकी gladiator pro वैसे firebolt की range में यह अभी इस top की patch में number 1 पर मैं रखता हूँ second number पर तो beat xp की आनी थी top की watch है beat xp की unbound इसकार भी unboxing पड़ा हुआ है हमारे channel पर last to medium to thin to skinny सारे इसके लिए काफी अची watch है यह straight away पचार देती है fit shot की crystal को rotating ground, secondary button, password protection का option, ring vibration, mute का option, single chip connectivity का option, AMOLED display, always on का feature, metal का build, सब कुछ ये watch लेकर आगा थी है तो पंदरास और पे में एक killer deal बन जाती है इवन सात्रासु इन इटेन में में chain वाला strap मिल रहा है जाके आप बाई कर सकते हो लिंक आपको description box मिल जाएगी इस watch को रखते हैं हम second number पर इसे बाउजूद भी ये thin wrist पे चल सकते है बट ध्यानक ना 5.8 inches के wrist होने चीए उससे कम होंगे तो नहीं चल पाएगी, metal का build है, always on AMOLED display मिलती है, look or feel भी काफी premium आता है इस watch का, पूरा overall बिलाके बहुत premium लगती है आपके हाथो पे, और single chip connectivity का option तो है ही है, तो इसको हम रख watch की display काफी vibrant है, काफी अची है, और sleek watch है, last to medium to thin to skinny, सारे wrist पे काफी perfect लगती है watch, तो इसके लिए आप जा सकते है, वैसे, इसको हम रखते हैं, फोर्थ नमबर पे, फोर्थ नमबर पे इसलिए भी रखा है क्योंकि board का भरूसा है, और यहाँ पे accuracy अची रहती है, बोर्ट की So last but not the least, यहाँ पे, FastTrack की Revolt FS1 Pro, on offer मिल रही है, again 2024 रुपी के price bracket में, काफी अची डील है, और accuracy भी काफी अची मलती है, symmetrical type की bezel मलती है, जितनी मैंने watches दिखाई हैं आपको यहाँ पे, जितनी भी, सबसे जादा loud इसकी sound quality मलती है, तो इसके लिए आप जा सकते हैं, link वैसे description box में दे दूँगा, एक मैंने bonus watches बीच में बताई थी, तो उसको भी आप check out कर सकते हैं एक बार, वो bonus watch वही है, कि मतलब cult sport की beats है, उसमें Intel memory मिल जाती है, तो इसमें मैंने जितनी watches दिखाई हैं, Intel memory तो नहीं मिलती, बट आपको, जो cult sports की beats है, उसमें आपको Intel memory मिल जाती है, वो अगें 800 रुपय के price bracket में दे दिखेंगों मिल रही है, तो यह तो होगी top की 5 watches और एक bonus watch मैंने बता दी, और guys एक चीज़ और रह रही है, वो है giveaway, 40k subscriber पे हम next giveaway प्लान कर रहे हैं, इस वीडियो का maximum से maximum लोगों तक share कर दो, और मिलते हैं आप सब इसे अगली वीडियो में दिल देन, बबबाई